Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, ये विंटर का सीज़न वैसे तो बहुत अच्छा लगता है और साथ साथ में हेल्थ केयर करनी भी बहुत ज़रूरी है। इस मौसम में सर्दी ज़ुकाम आम सी बात है, बट पहले के ज़माने में ये सारी चीज़ें भी होती थी और उसकी केयर भी की जाती थी घर में ही। आजकल हम पूरी तरह से दवाइयों पर डिपेंड है। तो देखिए, मैं कुछ घर पे ऐसा बना रही हूँ जिसमें आपको चाहिए ये ब्लैक तिल है, ब्लैक सेसमे सीड्स, काले तिल, ये जगरी पाउडर है, यहाँ पे नारियल का जो पाउडर, कोकोनट पाउडर है, यहाँ पे मगज के बीज, सूंठ पाउडर, गंठोड़ा पाउडर और देसी घी। अब ये सारी चीज़ों को हम एक मिक्सर बाउल में ले लेंगे। 200 ग्राम मैंने ये ब्लैक सेसमे सीड्स लिए हैं। हमें कुछ उसको भुनना भुनना नहीं है, ब्लैक सेसमे सीड्स को भुनने की ज़रूरत नहीं है। ये जगरी पाउडर मैंने 150 ग्राम के करीब लिया है। आप अपने टेस्ट के अनुकूल सेट कर सकते हो, ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो ज़्यादा डाल सकते हो और गुड़ भी यूज़ कर सकते हो। अब ये मगज के बीज, ये सारे कुछ भी चीज़ें होती है ड्राई फ्रूट्स वगैरह, वो आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हो। इसकी जगह पे आप काजू बादाम भी डाल सकते हो या और भी ड्राई फ्रूट आप पसंद करें डाल सकते हो। सौंठ पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर, वो अभी सर्दी के मौसम में बहुत ही ज़रूरी है। अभी आम सी बात है, जुकाम वगैरह सब होता रहता है तो हमेशा दवाई नहीं खानी हो तो सूंठ गंठोड़ा पाउडर जो है वो हमेशा घर में रखने चाहिए, हर चीज़ में यूज़ होता है। अब ये देसी घी है जिसको मैंने थोड़ा सा मेल्ट किया है क्योंकि बहुत ही जम गया था विंटर में, तो मैंने मेल्ट करके छोटी छोटी सी तीन से चार चम्मच इसमें मिक्स किया है, देखिए, ताकि एक बाइंडिंग सी आ जाए। ये जो ओरिजिनल जो Kachariyu बनेगा, जी हाँ हम Kachariyu बना रहे हैं, ओरिजिनल जो घानी में बनता है पीस के, उसमें तिल का अपना ऑयल छूटता रिलीज़ होता है, तो उसमें न डाले तो भी ज़रूरत नहीं होती, और उसमें डाला जाता है तो भी तिल का तेल या नारियल का तेल डाला जाता है। अब यहाँ पे हम, मेरे पास ये दोनों तिल अवेलेबल नहीं थे और वैसे भी हम लोग को देसी घी में बना ज़्यादा पसंद है, तो मैंने देसी घी यूज़ किया है, आगे भी करेंगे। तो देखिए, इसको पल्स मोड में पीसते हुए यानी कि बंद चालू बंद चालू बंद करते हुए पीसना है। अब दो बार मैंने चेक कर लिया बीच में और चला लिया चम्मच से। अब ये पीस चुका है, इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए आप इसका टेक्सचर देखिए, हाथ में अगर हम बांधे तो मुट्ठी बन जाए वैसा बन गया है। उसमें से काफ़ी ऑयल भी रिलीज़ हुआ है और घी भी डाला था तो उसकी वजह से भी। तो इस स्टेज पर आप चाहो तो लड्डू भी बना सकते हो छोटे-छोटे, अगर आपके बच्चे को पसंद है तो हाथ से थोड़ा उसको मसल देना है और फिर आप जैसा मनपसंद शेप दे सकते हो, मतलब गोल कटोरी ले सकते हो या ऐसे भी आप खा सकते हो रख के डब्बे में भर के। बट मैं यहाँ पे थोड़ा सा उसका शेप इनहेंस कर रही हूँ, यहाँ पे अच्छा लगेगा थोड़ा इस तरह से लुक वाइज। तो यहाँ एक डब्बे में ग्रीस कर लिया है घी वाला हाथ करके। फिर उसमें मैंने ये मगज़ के बीज थोड़े बचा लिए थे, वो डाल दिए हैं। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स की कतरन या बादाम या काजू, दो चीज़ें ली है मैंने, उसको थोड़ा डाल दिया है। फिर ये कोकोनट पाउडर थोड़ा मैंने छिड़क दिया है। ये सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी डाल दी है और ऊपर से ये काले तिल का मिक्सचर जो हमने पीसा है वो डाल दिया है। चम्मच से उसको अच्छे से दबा देंगे, चारों ओर से लेवल कर लेंगे। ये बहुत ही फ़ायदा कारक होता है, शरीर को बहुत ही गर्मी प्रदान करता है। सुबह में एक चम्मच आप खा लो या एक लड्डूड़ी इसकी खा लो तो पूरे दिन गर्मी बनी रहती है। देखिए हल्का टैप करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, वैसे ही ये अलग हो गया। और देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है शेप इसका। और ऊपर से फिर से हम थोड़ा डेकोरेशन की चीज़ें जो डाली है रिपीट करेंगे। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स, थोड़े से मगज़ के बीज और भी एक आध चीज़ डालेंगे। उसको तो हल्का हल्का प्रेस करके <clears throat> छिड़क देंगे। मुझे खुद को, मेरे घर में सबको अभी सर्दी जुकाम चल रहा है, ख़ास इसके लिए ही ये चीज़ बनी है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए। अब ये है टूटी फूटी, ये भी टोटली ऑप्शनल है, पर ये हमारे घर में हमारे छोटे बच्चे को बहुत पसंद है, तो मैं घर में रखती हूँ हमेशा। तो मैंने उसके लिए ही डाला है कि वो भी ये खा लेगा उसको कल देख के। तो ये ऊपर से टूटी फूटी डाली और कोकोनट पाउडर डाला है। और देखिए कितना लाजवाब, कितना यम्मी लग रहा है और हेल्थ के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो <clears throat> आप भी इसे बनाकर ज़रूर खाइए। हम तो आज से ही खाना शुरू करने वाले हैं अभी से। देखिए कितना हेल्दी है, कितना यम्मी लग रहा है देखने में, केक जैसा, ब्लैक करंट केक जैसा लग रहा है या कोई भी केक जैसा शेप आया है उसका। तो बच्चे देख के खाने के लिए ललच जाएंगे। तो देखिए मैं आपको एक चम्मच निकाल के भी दिखाती हूँ इसका टेक्सचर कैसा है। देखिए कितना सॉफ्ट और मुंह में घुलने वाला बना है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए और आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही कोई हेल्दी, इजी और कोई नई रेसिपी के साथ। Till then bye, take care, thanks for watching. तो देखिए मेरे हाथ में भी ऑयल ऑयल हो गया है पूरा, कितना मज़ेदार बना है ना।